जी दुनिया के सबसे साफ सहर यानि की नंबर वन सहर इंदौर में Global Investor Summit का एक बहतरीन आगाज हुआ है इस वक्त हम मौझूद है Global Investor Summit के कारिकरम स्थल यानि की BCC Brilliant Convention Center इंदौर और Brilliant Convention Center में इस कारिकरम का बहतरीन आगाज हुआ है कुछ इन्वेस्टर मेरे साथ यहां पर डेलिगेट्स मोझूद है आप लोग यहां आए हैं आपका स्वागत है क्या लगता है इन्वेस्टर समीट के बाद मध्यपरदेश में किस तरह से इन्वेस्टर देखने को आएगा आप लोग कहां से आए हैं और आपकी क्या रूची है और इसके तहएट हम मुंबई से आये हैं हमारी कंपनी है मीरा क्लेंफिल्स लिमिटेड जो बायो सी एजी और बायो कोल के प्रोजेक्स लगा रही है हमारा जो निवे से पहले फेज में 15 बायो सी एजी के और बायो कोल के प्रोजेक्ट टोटल 900 करोड का हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं जहां पर हमारे उद्ध्यो जोग मध्यप्रदेश से खड़े हुए है सारे जहां पर प्रोजेक्स के काम चल रहे है और बाई फेबरुआरी हमारा पहला बायो कोल का प्रोजेक्ट प्रोडक्शन में आ जाएगा और 2023 के अंत के पहले पहले बायो सी एजी के प्रोजेक्ट भी प्रोडक्शन में आएंगे हमारी सबसे बड़ी विशेष्था ये है कि ये जो प्रोजेक्ट है इसका जो रो मेट्रियल है वो है नेपियर ग्रास और ये रो मेट्रियल किसान देंगे कोई भी इंडस्ट्री लगे उससे किसान को डायरेक्ट फाइदा अगर हो तो सोने पे सुआगा होता है और हमारी इंडस्ट्री बायो फ्यूल में क्योंकि रो मेट्रियल किसानों के खेतों में होगेगा इसके कारण जो प्रदान मंत्री जी का सपना है किसानों की आई को 2023 तक दुगना करना वो भी इसी से सिद्धा होगा क्योंकि एक लाग से दो लाग पर एकड किसानों को इंकम होगी है तो यह अपने आप में एक यूनिक प्रोजेक्ट है जिसके हमने अल्रेडी सुरुवाद कर दिये आपने कितने सेशन अंदर अटेंड किये आपको क्या लगा सेशन अटेंड करने के बाद सबसे पहले तो जो इनोगरेशन सेशन था आज वो हमने अटेंड किया जहां पे मुख्यमंत्री जी ने अपनी बात रखी प्यूज जो हमारे प्यूज गोहिल सर है उन्होंने अपनी बात रखी प्रदान मंत्री जी ने मैसेच दिया उसके अलावा बड़े-बड़े इंडस्ट्रिलिस आये थे उन्होंने अपना मैसेच दिया सब लोगों का एक ही कहना था कि मद्यप्रदेश is one of the best destination for investment as well as work दोनों के angle से उसके बाद में हम बायो एनरजी से हम जुड़े हुए है हमारी industry वो है हम उसमें थे मगर इसमें एक चीज हमने देखी कि मद्यप्रदेश में एनरजी के उपर बहुत focus है उत्तरप्रदेश में फ्यूल के उपर बहुत focus है एक मैं आपको बताना चाहूंगा बाद कि बायो एनरजी बायो फ्यूल से बन सकती है मगर बायो फ्यूल बायो एनरजी से नहीं बन सकता तो बायो फ्यूल इंड़स्ट्री यह ज़्यादा important है बायो इनरजी से ज्यादा और यह हमारे current fossil field को replace कर सकती है इसके कारण जो हमारे Paris Agreement के जो हमारे टर्म से भारत सरकार के कमिट्मेंट ग्लोबल वर्मिंग के वो सौल हो सकते हैं employment से लेके economical सारी चीजों में विकास हो सकता है आपने जैसे बात की शुरुआत की कि हम 900 क्रोट जो है होगा और क्या अंदाजा लगता है आपको की कहां तक का investment यहां देखने को मिलें इंडिस्ट्री मिनिस्टर ने जब अपना समापन भासन किया उन्होंने बताया कि 500 से अधिक उद्योजकों का फैक्टरियों के लिए और बाकी चीजों के लिए उनको आवेदन मिला है अभी सबके कितने थे वो तो मुझे अंदाजा नहीं है मगर अगर छोटे बड़े भी मिना है तो मेरा मानना है कि 25,000 करोड से 1,000,000 करोड का निवेस्ट तो आराम से होना चाहिए और यह अपने आप में बहुत बड़ा एच्विमेंट होगा मध्यप्रदेश की युवाओं को रोजगार मिलेगा यहाँ पे विकास होगा और सब तरह से मध्यप्रदेश फुलेगा फलेगा तो यह कार्तिक जी का खुद नो सो करोड रुपे का अन्वेस्मेंट करना चाहते हैं और एक अंदाज़ा है कि 50,000 करोड जो है उतना इन्वेस्मेंट यहाँ पर आना है और भी डेलिगेट्स मेरे साथ जुड़ा है आप से बात करेंगे आप कहां से आए एक Ub The तो इसटोस सेंवे हो, खंडवा डिस्टिक से, तो इसंटो्व के स्क्टर्फ में आप काम करते हैं, यहां पर हाइए क्या आगे की प्लानिक रहाएं? वह इंवर्ट तो हमारे上गा इमकोल कर रोधा लेकर इंवेसमेंट की बात कि आप इस कारिक्रम एय क्लोब इनवस्ट में में पार्टिजिपेट किया है किया आगे की रूप रेखा रहे है। सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूँगा मध्यपदेश सरकार को मानी मुख्यमंत्री जी को जिनों ने ये इतना बड़ा प्लेटफार्म और इतने सारी सुविधा इन्वेस्टर्स को दी है ताकि हम भी मध्यपदेश के इन्वेस्टर्स हैं जो जॉइंट वेंचर में म इरा क्लिंफिय्ट लिमेट जो हमारी मुंबई बेस्ट कमपणी है उसके साथ जुड़कर के हम बायो सी एंजो बायो फेटिलाइजर और बायो कोल का हम प्लांट लगा रहे हैं इसमें हमारे देश के हमारे मत्यपदेश के किसानों का सबसे ज़्यदा फाइदा होने वाला ह उसका जो रौ माट्रियल है वो हमारा अन्यदाता हमारा किसान देना वाला है जैसे कि हमारे माननी प्रधान मंत्री जी का सपना है कि हमारा किसान ये केवल अन्यदाता ना बनते हुए उर्जा दाता बने तो उसी को लेकर कि हम काम कर रहे हैं और मध्यपदेश में इसका बह कर रहे हैं कि उर्जा का सेक्टर जब फलेगा फूलेगा तो कहीं ना कहीं किसान की आए जो है वो बढ़ेगी और भी कुछ लोग मेरे साथ मोजूद है आप बताइए जी कि ग्लोबल इंवेस्टर समीट के क्या परिणाम आपके देखने मद्यप्रदेश के लिए ग्लोबल इ एक साल के लिए जनरेट नहीं होना चाहिए वो सस्टेनेबल होना चाहिए वो बहुत मेहत्वपूर्णा है और जो निच्चितम लेवल तक वहां पर पहुचना चाहिए जो भी एंप्लॉयमेंट जनरेट होगा तो उससे गाउ के लोगों को और इनको सरन को उन्निती मिलग तो उस वज़े से जो भी इंवेस्टर यहां पर आए जैसे आज हम इंदन में